हेलो स्टूडेंट्स, एक और लेसन में आपका स्वागत है और इस लेसन में हम कर रहे हैं Ode to the West Wind और इसमें हम करेंगे Canto थर्ड। पहले दो Canto आप कर चुके हैं, अब बारी है Canto थर्ड की, लाइन 29 टू 32, ये आप सामने देख सकते हो। Let's start. Thou who didst waken from his summer dreams the blue Mediterranean. तो ये जो Canto है, इस Canto में कवि जो है वो बात करने वाला है मेडिटेरेनियन सी पर वेस्ट विंड का क्या इफ़ेक्ट होता है और अटलांटिक ओशन पर वेस्ट विंड का क्या प्रभाव होता है। पहले दो Canto में आप, आपको याद होगा, पहले Canto में उसने धरती पर पत्तियों के साथ और धरती पर वेस्ट विंड का क्या प्रभाव होता है वो बताया। सेकंड Canto में उसने बताया कि आसमान में और ओशन में उसका क्या प्रभाव होता है, आसमान में किस तरह से बादलों को वो उड़ा के ले जाती है, फियर्स मीनड की तरह वो बाल लगते हैं <clears throat> और ऐसे लगता है कि जैसे किसी पेड़ से पत्तियां गिरती हैं, वैसे वो बादल जो है ओशन और उससे अलग हुए हुए हैं आसमान से। इस Canto के अंदर वो वेस्ट विंड का इन दो सागरों पर, मेडिटेरेनियन और अटलांटिक ओशन पर क्या प्रभाव पड़ता है उसके बारे में वो जिक्र करता है। तो पहले तीन Canto में उसकी शक्तियों का ही गुणगान चल रहा है वेस्ट विंड की। अब वेस्ट विंड क्या करती है मेडिटेरेनियन सी के साथ देखते हैं। दाऊ तुम, हु डिडस्ट वेकन जिसने जगा दिया है, from his summer dreams. Summer dreams का मतलब है समर में मेडिटेरेनियन सी सो रहा था और सपने देख रहा था, तो उसको बोल दिया है summer dreams. The blue Mediterranean, तुमने ब्लू मेडिटेरेनियन को समर ड्रीम से जगा दिया है। Who didst waken, didst यानी जगा दिया था या जगा दिया है। तो मेडिटेरेनियन सी को यहाँ पर्सोनिफाई किया गया है। यहाँ पे जो लिटरेरी डिवाइस यूज हुई है वो आप यूज़ कर सकते हो, पर्सोनिफिकेशन। ब्लू मेडिटेरेनियन बताया गया है। ब्लू दिखाई देता है क्योंकि सागर का पानी दिन में ब्लू दिखाई देता है, आसमान की रिफ्लेक्शन पड़ती है, इसलिए ब्लू बोला है। Thou who didst waken from his summer dreams the blue Mediterranean, तुमने ब्लू मेडिटेरेनियन को अपने समर ड्रीम से, यानी जो समर सीजन से जो वो नींद में सोया हुआ है और सपने देख रहा है, उसको जगा दिया है। Where he lay lulled by the coil of his crystalline streams. अब वो जो सो रहा है मेडिटेरेनियन सी, जहाँ वो लेटा हुआ है, लल्ड बाय, लल का मतलब होता है सोना, लला बीज से लोरी होती है, तो लल का मतलब है सो रहा था। और किसके प्रभाव से सो रहा था? By the coil of his crystalline streams. Mediterranean Sea के अंदर जो स्ट्रीम्स गिरती हैं आकर के, जो नदियाँ गिरती हैं आकर के, वो क्रिस्टलाइन बोला गया है उनको। क्रिस्टलाइन का मतलब एकदम साफ चमकदार, जो स्ट्रीम्स जब मेडिटेरेनियन सी में गिरती है तो वो क्वाइल करती है। क्वाइल का मतलब है शोर मचाती हैं, कल कल की ध्वनि करती है और कुंडलियाँ बना लेती हैं। क्वाइल मीन्स कुंडली भी होती है, तो गोल गोल घूम करके वो गिरती हैं शोर करती हुई। उनकी मधुर ध्वनि से वो लल हो जाता है। लल का मतलब उसको आलस चढ़ जाता है, नींद आ जाती है और वो वहाँ लेटा हुआ है। अब कहाँ लेटा हुआ है? वेयर ही ले, यहाँ पे आंसर दिया है बिसाइड ए Pumice, pumice isle in Baiae's bay. तो ये सेंटेंस का स्ट्रक्चर आप देखोगे कैसा है कि यहाँ पे, यहाँ से शुरू होता है ये सेंटेंस हमारा, thou who didst waken from his summer dreams the blue Mediterranean, कि तुमने ब्लू मेडिटेरेनियन को अपने समर ड्रीम से जगा दिया है। वेयर ही ले, वो कहाँ लेता होता है, beside a pumice isle in Baiae's bay. वो एक आइल है जिसका नाम पमाइस रखा गया है, नाम तो नहीं है ये, पमाइस एक क्वालिटी है आइल की। पमाइस उस आइल को हम बोलते हैं जो ज्वालामुखी के लावा के इकट्ठा होने से बनता है। तो ये वो आइल है पमाइस आइल। और कहाँ पर सिचुएटेड है ये आइल? इन बेइज बे। बेई एक जगह है रोम, इटली के अंदर, उसकी जो खाड़ी है उसके अंदर एक आइल बन गया है, एक टापू बन गया है। उसके बिसाइड में तुम लेटे हुए, सॉरी वो लेटा हुआ है, मेडिटेरियन सी जो है वो वहाँ पे लेटा हुआ है और इस अवस्था में लेटा हुआ है। Lulled by the coil of his crystalline streams, अपनी क्रिस्टलाइन स्ट्रीम से वो ऊँग रहा है उनके शोर से, और उस मेडिटेरेनियन सी को तुमने जगा दिया है। वेस्ट विंड को बोल रहा है कि तुमने उस वेस्ट विंड को अपने, सॉरी तुमने मेडिटेरेनियन सी को समर ड्रीम से जगा दिया है। तो आपको इस समझ में आ गया होगा स्टेंजा अभी। तो इसमें देखो मेडिटेरेनियन सी को पर्सोनिफाई किया गया है एक आदमी के रूप में। यहाँ पे देखिए हिज किया गया है, हिज क्रिस्टलाइन स्ट्रीम, हिज यहाँ मेडिटेरेनियन सी के रूप में आया है। एक और इसमें नोट करने वाली बात है लिटरेरी डिवाइस जो एलिट्रेशन यूज़ किया गया है, आप देखिए वेयर ही ले लल्ड, यह एलिट्रेशन हो गया। क्वाइल ऑफ क्रिस्टलाइन स्ट्रीम्स, ये भी एलिट्रेशन है। यहाँ पे एल एल की साउंड है, ले लल्ड, यहाँ पे कै की साउंड है, coil of his crystalline streams, crystalline streams, यहाँ पे एस एस की साउंड भी रिपीट हो रही है। तो बहुत ही अच्छी म्यूजिकल क्वालिटी यहाँ पे प्रदान की गई है। एक और जगह है एलिट्रेशन का यूज़ किया गया है, ये देखिए आप, beside a pumice isle in Baiae's bay, तो इसमें देखो बै बै और बै यहाँ की साउंड आ रही है, beside a pumice isle in Baiae's bay. तो ये भी एक अच्छा म्यूजिकल क्वालिटी देने के लिए एलिट्रेशन का एक अच्छा एग्जाम्पल, एक अच्छा यूज़ किया गया है यहाँ। राइम स्कीम की हम बात करें तो वही टर्जा राइमा चल रही है इसमें, जैसे ड्रीम्स स्ट्रीम्स, अगर इसको ए बोलेंगे तो ये भी ए है, फिर ले नई साउंड आ गई इसको बी बना देते हैं, ए बी ए। अब ये नया स्टेंजा शुरू हो रहा है, किन तीन लाइनों के स्टेंजा इसके अंदर, तो ये जो स्टेंजा है इसकी शुरुआत होती है बी से और आगे इसकी बी साउंड इसे बनेगी बी सी बी, आगे वाली लाइनों में बे के साथ में मैचिंग करती हुई आगे हमें मिलेगी, वो अपने आगे वाले स्टेंजा में देखते हैं। अब अगले स्टेंजा में जाते हैं, beside a pumice isle in Baiae's bay, ये हमने कर लिया है। इसके बाद ये आपके लिए Explanation है, आप इसको स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लीजिएगा, याद भी कर लीजिएगा।
ये line thirty three to thirty six आती है, उसी का कंटिन्यूएशन है ये। बिसाइड क्या था ये, beside a pumice isle in Bay's Bay, beside a pumice isle in Bay's Bay. उसके बाद हमें मिलती है ये line, and saw in sleep old palaces and towers quivering within the waves intenser day. तो एक लाइन इसकी पीछे आ गई है, आगे वाली लाइन ये है एंड सो इन स्लीप। अब मेडिटेरेनियन सी की बात हो रही है कि वो नींद में था, समर ड्रीम से उसको जगा दिया था वेस्ट विंड ने, और कहाँ था वो, पमाइस आइल के पास में था। अब वहाँ उसने स्लीप में क्या देखा, एंड सो इन स्लीप, अपनी स्लीप में देखा ओल्ड पैलेसेस एंड टावर्स। वो जब नींद में था तो उसने सपने में ये चीज़ें देखी, old palaces and towers quivering within the waves intenser day. वो कांपती हुई देखी उसने। क्वीवरिंग का मतलब होता है कांपते हुए। ये ओल्ड पैलेसेस पुराने भवन जो हैं और टावर्स यानी मीनारें जो हैं वो क्वीर कर रही थी यानी कांप रही थी। किस में, within the waves intenser day. Wave का इंटेंस एक चमकदार दिन था, उसके अंदर वो कांपती हुई उसने देखी। क्योंकि दिन में जब सूरज की रोशनी पड़ती है समुद्र पे, लहरों पे, तो वो चमकती हैं लहरें, और लहरों की चमक से जो है वो अंदर वाली जो उसकी चीज़ें हैं वो भी चमकती हैं। ये ओल्ड पैलेसेस एंड टावर्स जो हैं ये डूबे हुए हैं, all overgrown with azure moss and flowers. और ये पुराने ओल्ड पैलेसेस एंड टावर्स हैं जो इटली में बने हुए थे, जो अब अर्थक्वेक के कारण समुद्र के नीचे आ गए हैं, यानी अब वो डूब गए हैं, पानी के अंदर है वो। और ये मेडिटेरेनियन सी जो है नींदों में उन्हीं के सपने ले रहा था। और वो जो पैलेसेस एंड टावर्स हैं उनकी हालत अब क्या हो गई है, वो ओवरग्रोन हो गए हैं, यानी फिर उनके ऊपर उग गए हैं। क्या उग गए हैं, अज्यूर मॉस एंड फ्लावर्स। उसके अंदर काई, मॉस होती है काई जो हरे हरे रंग की, अज्यूर बोला गया उसको, नीले रंग की बोला गया, क्योंकि आसमान की परछाई जब समुद्र में पड़ती है तो वो नीले रंग की दिखाई देने लग जाती है। तो ये अज्यूर मॉस और फ्लावर्स जो है उसके ऊपर उग गए हैं। वो ओल्ड प्लेसेस एंड टावर्स अब ऐसे हो गए हैं कि उनके ऊपर काई जम गई है और फूल भी उग, उसके ऊपर उग गए हैं। So sweet the sense faints picturing them, और वो इतने स्वीट हैं जो काई और फ्लावर्स लगे हुए हैं कि जब उनका हम इमेजिनेशन ही करते हैं, हमारा जो सेंस है वो फेंट होने लगता है, यानी एक मदहोशी सी छाने लग जाती है। जब हमारे दिमाग में उनका ख्याल आता है उन टावर्स का और उन पैलेसेस का जिनके ऊपर काई जम गई है और उसमें तरह तरह के फूल उग गए हैं, तो जब हम उनको पिक्चर करते हैं यानी उनके बारे में सोचते हैं, उनके पिक्चर्स को दिमाग में लाते हैं, तो एक मदहोशी सी छा जाती है। यानी उनके अंदर इतनी खुशबू है कि अगर उनको हम सोच भी लेते हैं उसके बारे में तो हमारा सेंस जो है वो फेंट होता है, हमें बेहोशी सी छाने लगती है। इतने वो मीठे हैं, इतनी उनकी जो खुशबू है वो मीठी है।
ओके, अब आगे आते हैं अपने line thirty six to thirty eight. Thou, तुम। अभी एक जो थॉट था वो कंप्लीट हो गया मेडिटेरेनियन सी वाला। मेडिटेरेनियन सी के बारे में बता दिया वेस्ट विंड ने, सॉरी पोइट ने, वेस्ट विंड का क्या प्रभाव होता है मेडिटेरेनियन सी पे। वो उसको जगा देती है मेडिटेरेनियन सी को अपनी समर की ड्रीम से। और वो ड्रीम्स में क्या कर रहा था ये हमें बता दिया कि ओल्ड पैलेसेस जो टावर्स को देख रहा था और इतने सुंदर महल और भवन थे वो जिनको वो देख रहा था, उनके परकाई और फ्लावर्स लगे हुए थे कि उनके बारे में सोच करके ही किसी व्यक्ति को नींद आने लग जाए। वो ऐसी चीज़ें वो मेडिटेरेनियन सी देख रहा था। अब आगे आते हैं, thou for whose path the Atlantic level powers cleave themselves into chasm while far below. तो अभी इन तीन चार लाइनों के बारे में हमने देख लेते हैं। दाऊ तुम, फॉर हुज पाथ जिसका रास्ता बनाने के लिए, Atlantic level powers cleave themselves, Atlantic की जो लेवल बनाने वाली शक्तियां हैं, अटलांटिक ओशन है एक, उसका जो पानी होता है वो लेवल में खड़ा रहता है, उसको जो बन, लेवल पावर्स यानी उसके लेवल को बनाने वाली जो पावर्स हैं, उसके लेवल को बनाए रखने वाली जो पावर्स हैं वो अपने आप को क्लीव कर देती हैं, वो अपने आप को दो भागों में बांट देती हैं। क्लीव का मतलब होता है बीच में दरार आ जाना, छेद आ जाना, या अपने आप को दो भागों में बांट लेना। क्लीव देमसेल्व्स, वो शक्तियाँ अपने आप को क्लीव कर लेती हैं, यानी उसके आगे हार मान लेती है, वेस्ट विंड के आगे समतल बनाए नहीं रख सकती। इनटू कैज़म, वो अपने आप को कैज़म में विभाजित कर लेती है। कैज़म होती है गहरी खाई, जब कोई चीज़ बीच में से फट जाती है, जैसे मान लो ज़मीन है उसके बीच में दरार आ गई तो दरार वाली जगह पर एक गहरी खाई बन जाती है। तो वो जो अटलांटिक के लेवल को बनाने वाली शक्तियाँ हैं वो वेस्ट विंड के आगे हार मान करके क्लीव कर लेती हैं अपने आप को, उसको रास्ता देने के लिए अपने आप को चीर लेती हैं इनटू कैज़म, और एक गहरी खाई बना देती है। वाइल फार बिलो, और इसी दौरान फार बिलो यानी समुद्र की गहराई में, फार बिलो यानी नीचे, बहुत नीचे यानी पूरी गहराई के अंदर क्या होता है, फार बिलो, ये लाइन यहाँ पे आई हुई है, आगे देखते हैं। Far below the sea blooms, the sea blooms का मतलब है अ, समुद्री वनस्पति। ये ब्लूम्स जो है ये वर्ब नहीं है, ये नाउन ही है। सी ब्लूम ये हाइफन लगा करके एक साथ किया हुआ है। सी ब्लूम का मतलब समुद्री वनस्पति जो नीचे उगी हुई होती है। एंड the Uzi woods, और जो प्लांट हैं, वुड्स यहाँ पे प्लांट के लिए आए हैं, पौधों के लिए आए हैं, विच वियर जो धारण करते हैं, the sapless foliage of the ocean. Sapless का मतलब होता है रस विहीन, जिनमें कोई रस नहीं होता है। फोलिएज होती हैं ये पत्तियां, ऑफ the ocean. तो जो अंदर प्लांट होते हैं सी के अंदर, जिनकी पत्तियां होती हैं जो एकदम सूखी होती हैं, नो दाई वॉइस, वो तुम्हारी आवाज़ को पहचानते हैं। वो सारी की सारी वनस्पति जो है नीचे नीचे फार बिलो, दोबारा देख लेते हैं थोड़ा सा ये कि फार बिलो बहुत नीचे जो समुद्री वनस्पति है और जो पेड़ पौधे हैं, ऊजी वुड्स हैं, जो सूखी सूखी पत्तियों को धारण किए हुए हैं, सैपलेस फोलिएज है जिनका, the sapless foliage of the ocean know thy voice, वो तुम्हारी आवाज़ को पहचानते हैं। जब तुम ऊपर बहती हो ना तो तुम्हारी आवाज़ को पहचान जाते हैं। And suddenly grow grey with fear, और वो जो है आवाज़ सुनते ही भय के मारे ग्रे हो जाते हैं, यानी उनका रंग जो है उड़ जाता है, स्लेटी रंग के हो जाते हैं अचानक से, क्योंकि उनको पता लगता है कि अब वेस्ट विंड आ गई है। And tremble and despoil themselves, और वो फिर कांपने लग जाते हैं, ट्रेम्बल एंड डिस्पोइल देमसेल्व्स, और वो अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। डिस्पोइल का मतलब गिरा देना है, देमसेल्व्स का मतलब खुद को गिरा देते हैं वो पत्तियाँ। ओ हियर, तो मेरी आवाज़ तुम सुनो। तो यहाँ पे गुणगान किया है वेस्ट विंड का फिर से कि तु, तुम्हारा जो प्रभाव मेडिटेरेनियन पर क्या है और अटलांटिक पर क्या है, उनको बता कर कहता है कि अब मेरी आवाज़ सुनो तुम। जैसे हम देवी देवताओं को प्रसन्न करने के लिए पहले उनकी शक्तियों का गुणगान करते हैं, फिर अपने लिए हम कुछ मांगते हैं, तो यहाँ पे ये अपने लिए अब कुछ मांगने वाला है। ये इसकी Explanation है। ओके, तो ये एक बार हम फिर से थोड़ा सा अगर आप रिपीट करना चाहो तो ये पूरी की पूरी इसके बीच में Explanation नहीं है। तो यहाँ पे आप देखोगे ड्रीम्स ले स्ट्रीम्स, फिर ले की ही साउंड दोबारा आती है, बे डे, और बीच में नई साउंड आ गई टावर्स। तो ये ए बी ए हमने बताया था आपको। ड्रीम्स अगर ए है तो स्ट्रीम्स भी ए होगी, ले नई साउंड बी आ गई तो ये बे यहाँ पे बी आ गया, ये सी नई साउंड आ गई जिसको सी बोल देंगे, और फिर यहाँ पे ये वापस वही रिपीट हो रही साउंड, तो ये बी हो गई, बे और डे। तो ये इस तरह से चलती है, A B A B C B, फिर आगे आ जाएगी सी डी सी। ये देखिए आप सी, ये टावर्स के साथ मैच कर रहा है फ्लावर्स, तो टावर्स को हमने सी नाम रखा था, तो ये सी हो गया, ये दाऊ डी हो गया, और इसके नीचे जो आएगा वो पावर्स, ये फ्लावर्स के साथ, तो ये इस तरह से चलता रहेगा, सी डी सी, फिर D C sorry D E D, और फिर लास्ट में ई ई का कपलेट बनेगा। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope you have understood it well, and if there is any problem you can comment और you can tell me, I will try my best to solve your problem. Okay, so see you in the next lesson where I will come with Canto 4. Okay, goodbye, good luck.